Hi friends, cookwithnishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं क्रिसमस और न्यू ईयर के लिए स्पेशल muffin की रेसिपी। ये बहुत ही इंस्टेंट तैयार होता है, बहुत ही यम्मी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है ऑयल। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी। ये नॉर्मल चीनी है, मैंने इसे घर में ही मिक्सर में पीस लिया है। फिर इसे हम अच्छी तरीके से एक से दो मिनट तक मिक्स कर लेंगे ताकि ये एकदम क्रीमी हो जाए। तो देखिए एकदम क्रीमी हो गई है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैदा। अब इसके बाद मैं इसमें डालूँगी वनीला एसेंस। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और वन टीस्पून बेकिंग सोडा। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच कोको पाउडर। अब कोको पाउडर ऐड करने के बाद हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कप दूध। हम इसमें दूध ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। हमें इसे एकदम फ्लफ़ी बैटर तैयार कर लेना है। तो देखिए ये एकदम फ्लफ़ी बैटर होने लगा है। ये थोड़ा सा थिक है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा दूध और ऐड कर रही हूँ और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा जो बैटर है वो एकदम परफेक्टली तैयार है। हमें इसी तरीके का बैटर बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए हमारे जो बैटर की थिकनेस है वो एकदम परफेक्ट है। अब यहाँ पे मैंने muffin माउल्ड ले लिया है। आप चाहें तो इसे कटोरी में भी बना सकते हैं। तो अब मैं muffin माउल्ड में सारे बैटर को अच्छी तरीके से भर दूंगी और इसे हम ले चलते हैं ओवन में रखने के लिए। ओवन भी हमारा प्री हीट हो चुका है। आप चाहें तो इसे ओवन में बना सकते हैं या ऐसे ही आप इसे 30 मिनट के लिए कढ़ाई में भी ढक कर बेक कर सकते हैं। तो देखिए 20 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और 20 मिनट के बाद मैं ये आपको दिखा देती हूँ जो हमारे muffin है वो एकदम परफेक्ट बन के तैयार हुए हैं। तो मैं आपको एक muffin चेक करा देती हूँ, ये कितनी इजीली डीमोल्ड हो गए हैं और कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। तो मैं आपको अब इसे पेपर से भी बाहर निकाल के दिखा देती हूँ कि हमारे जो muffin हैं वो कितने सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। इस क्रिसमस आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए ये कितने अच्छे लग रहे हैं। मैं आपको एक कट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने इजीली कट हो रहे हैं और कितने अच्छे बन के तैयार हुए और कितने स्पॉन्जी और कितने जालीदार बन के तैयार हुए हैं। देखने से ही पता चल रहा है। आप इसे सिंपल भी सर्व कर सकते हैं या इस तरीके से चॉकलेट और कुछ कलरफुल गोली से भी डेकोरेट करके सर्व कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के साथ। बाय।